कि सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस यूटूब चैनल को और साथ में लगे बेल आइकोन पे प्रेस कर लिजिए जैसे आप उस पे प्रेस करेंगे आपको त्री आप्शन दिख जाएगा उसमें से आपको औल आप्शन पे सिलेक्ट कर लेना है जैसे आपको उसको सिलेक्ट कर लेंगे मैं अपने वीडियो जैसे ही यूटूब पे अपलोड करूँगा सबसे पहले नूटिपीकेशन आप तक पहुच जाएगा हेलो दोस्तों स्वागत है आपको अपने यूटूब चैनल ए आरजी एटुकेशन चैनल पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम भारस से रिलेटेट जीके के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों आपको बता दूँ यह जो इंडिया है यह बीज़ों की सब से दूसरी को स्वार्दिक जंसंख्यामाला देशे तो आपको पता होगा यह जो है इसकी अगर छेत्रफल के हिसाब से भारज छेत्रफल के इसाब से भारज सात्वा स्थान परें भीश्व में तो इस से रिलेटेर और्ने के कई परकार की हम जीके के बारे में बात करूंगा चुकि य वीज़दार से वह भी हम चित्र आनुसार आपको बताऊंगा चित्र आपको दिखा दिखा कर आपको मैं समझाने की प्यास करूंगा तो चलिया चीज बीडियो को सुरू करते हैं दीखिये का दोस्तों सबसे पहला कुशन वह हां भारत ऐसया के कि यह वाय स्वेश्वाय सा ऑजो आप आपने देखा यह सब आपको भारत एक देश से भारत एक देश से जिसे हम लोग इंडिया कहते हैं जिसे हम लोग इंडिया हिंदुस्तान कई परकार के इसके नाम है ठीक है इंडिया हिंदुस्तान ठीक है अब बात आता है एसिया एसिया एक महादेश या फिर महाद्वीप है महादेश या फिर महाद्व लिख बिभीनताएं पाई जाती है महादेश या फिर महादवीब गालाती है इस डिफिनिशन को आपको लिख लेना है मैं एक बार और आपको बता देता हूं विसालतम भूभाग जहां बिभीन प्रकार की भोगो लिख बिभीनताएं पाई जाती है महादेश या फिर तो चुकि यहां पर हम एसीया के बारे में जानने वाले तो चलिए आने जानते हैं लेकिन सबसे पाहले इस क्वेश्चिन को डिस्कस कर लेते हैं देखान दिजिए यह फीर साउथ एसिया में इस्तित यह फिर साउ चीज को आपको को याद रखना है अब चलिए हम लोग समझते हैं लोग एस चीज को देखिएगा यह पिक्चर में आपको जितने भी ग्रीन कलर के दिख रहे हैं जितने भी आपको ग्रीन कलर के दिख रहे हैं यह है आपका एस यहां पर बॉक्स है ग्रीन और ग्रीन में इधर की और मैं साइ है अब हम बात करते हैं जांबू कर दो द्वीब न ऊपने हां पे देखा द्वीब कपने थो द्वीब इसमें भी जो है द्वीब का प्रियोग होगा था ठीक है दोस्तो तो देखिएगा इस द्वीब का परिभासा सुनिएगा द्वीब की परिभासा सुनिएगा दोस्तो और जॉंबी द्वीब कहते हैं लो और एसिया को हम लोग जॉंबी द्वीब भी कहते हैं तो महा द्वीब की दुवीव की परिभासा दिखिःगा दुप को हम लोग ठापू भी कह सकते हैं वो ठापू ठापू या इसे इंगलिज में कहते हैं वो आय रे ठापू Year ुश- Congrats यहा क यह होगा अब सूनिएगा जो है किसट्रा कॉंड कॉन से द्रिष्टी से लिखेगा ज़रा अकार अकार और जनसंख्या के द्रिष्टी से यह बिस्व में शब्सें बड़ा महाध्यीप है थो आतार और जन संख्या खैसाब से ऑपीतों में सबसे बारा महाथीं पर जो कहाँ से ऐसी तैए उत्री गोलार्द में इस लघितैं परस्चिमें सिमय मोफ вас दोयों से मिलती है कि से मिलते हैं उरोप यह एक महाधे से ठीक हे तो यह जो है फर्चिम कीसी जो से माई है यह यह स следed यार फंटेर पाश्यम कि सीना जीम यूरोप से मिलती है अब देखिया है कभी कभी इसे हमूलोग , इन दोनों को हम लोग मिला करके यूरेशिया भी कहते है छू एस यह और यूरोप के फोर करोर 45,079000 एसिया की यह टूटल यंसम क्या है outs ads यह की छेत्रफ एक क्या है छेत्र फॉल एस sind Recogn franch के यह मैं लिख दिता हूँ इतर की यह मैं आपको definitely दे ताँ कि याद करने मा आपको यह हो असानी ध्यान देछेगा इसका जो छेत्रफ ए juich के से क्लूट संख्या यहरा इसकी जहाएं किलो मीटर यह जब इसको हम लोग वर्ग मिल में नो जब इसका हम लोग वर्ग 3,212 हो घार्ट एक इसंता झार्वर्ल में हो जाएक है जही इसका व्रही में हो जाएगा ठीक है यह्य कन बबर कि किलो में üçफ्वार में और यह मील होद एक इतना जो एस है का 005,44 billion सेवेंटी नाइन थाउजेंड है किलो मीटर स्कॉयर एसिया का छेत्रफॉल अगर हम वर्ग मिल में बात करें तो वन करोर सेवेंटी टू लाइक ट्वेल्व है इसका छेत्रफॉल एसिया का तो इस चीज़ को आपको लिख लेना है वन करोर सेवेंटी टू लाइक ट्वेल्व थाउजेंड वर्ग मिल है यह सिया का छेत्रफॉल और 445,079,000 किलो मीटर स्कॉयर है यह किलो मीटर स्कॉयर में है और यह वर्ग मिल में ठीक है इन दोनों को आपको लिख लेना है और इसको यहाद भी कर लेना है अब बात करते हैं यह तो हो गया इसका छेत्रफॉल यह तो हो गया इसका छेत्रफॉल अब बात देखिएगा अब बात करते हैं इसकी जनसंख्या जनसंख्या का घंत्वा ठीक है दोस्तो जनसंख्या घंत्वा ठीक है जनसंख्या का घंत्वा देखिएगा यह में जो जनस प्रति किलो मेटर स्कॉर्ड ये इसका जन संख्या का एसे आ का जन संख्या इंग扌न्थू है Each nine प्रति किलों मेंटर स्कॉर्र यह फिर आप कह सकते हैं । ट्वेंटी टूँ सिख्स प्रति work mil य। वर्ग में आगे और यह किलो मीटर स्कॉर्ण में ये एसिया का जनसंख्या का क्या है घंत्वा है इस चीज को भी आपको लिख लेना है एसिया का जो घंत्वा है जनसंख्या का जो घंत्वा है 89 प्रती किलो मीटर स्क्वाइर और मिल में इसका होता है 226 वर्ग मिल प्रती वर्ग मिल ये इसका जनसंख्या का क्या है घंत्वा ह तो इन दो चीज़ों को हमने सीखा छेत्रफॉल और जनसंख्या हमने सीखा इन दोनों को आपको लिख लेना है अब आते हैं एसिया में जो लोग रहते हैं उसकी राष्ट्रियता क्या होती है मतलब यहां पर मैं लिख देता हूं एसिया के लोगों की राष्ट्रियता राष् यहीं तो इस चीजह को आपको लिख लेना है चुक्कि हम लोग एशिया की बात करने तो एश्चिता कहा है एश्य हन ठीक है इस चीज़ को आपको लिख लेन है अब बात करते है यह जो है इसमें कितने डेशंत देखशें न्यदयर वोक्षेंड ट्थेज़ में tut छेत्र होता है एस या का जो समय छेत्र है वह है U T C प्लस 2 टू U T C प्लस 12 यह इसका जो है एस या का समय छेत्र है इसको आपको लिख लेना है ठीक है दोस्तु क्या है एक बार में और आपको UTC प्लस 2 से UTC प्लस 12 ये Asia का जो है समय छेत रहें अब देखिएगा अब यहाँ पी देखिएगा 2016 में 2016 में Asia की जो जनसंख्या थी 4,46,000,000 थी कितना थी 4,46,27,000 थी ठीक है कितनी थी 2,7 करोड इस इसको आपको लिखिएगा एसिया में जो लगभग 48 एसिया में कुल हमने देखा 52 देशे 52 में जो 48 है यह UN के सदसे 12 में जो 48 देशे UN के सदसे और बाकी जो 6 है यह अन्य है 52 में 48 देशे UN के सदसे और 6 UN के सदसे नहीं मतलब कहीं और के अन्य है अन्य है ठीक है तो इस चीज को आपको लिख लेना है यह थी एसिया के कुछ बारे में जनकारी इसके बारे में कुछ जनकारी यह जो इसके बाद मैं और आपको बताना चाहу तो प्रिथ wys का लगब Ach 30% जो है 30% बीज़टार ईस्या मारत्षीक लगबख एस्या महाद्वीप में विछ सार् परकूरे 20 में 60% एस्या महादुब में अगरे उस में 10 ए 1000 लोग रहते हैं उस में बीश्व की जितनी जनसंख्या उसकी 60% जो जनसंख्या रहती हो कहा रहती है इस यह महत्यूप में रहती है तो चलिए आज की चलिए आगे बढ़ते है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है देखिएगा दोस्तु नेक्स्ट क्वेश्चन है छेत्रफॉल का अनुसार भारत बीश्व का कौन सा एस्थान पर है छेत्रफॉल के अनुसार भारत का बीश्व में कौन सा एस्थान है तो इसका राई टेंसर जाएगा साथ है जैसे कि मैंने आपको आगे भी बता चुका हूँ यहाँ पे दिखिएगा इसका राई टेंसर जाएगा साथ सात्वा एस्थान पर है कितने अस्थान पर दूस्तों सात्वे अस्थान पर है अब इस चीज को देखिएगा अगर मैं भारत की छेत्रफल की बात करूं तो इसका भारत का जो छेत्रफल होता है वह तो तैया 32,87,263 यह इसका टोटली छेत्रफल है तीसरे अस्थान पर आता है आपका सनीव पर आता है ब्राजील और सात्वे अस्थान पर आता है अस्थान पर आता है अश्ट्रेलिया तब जाके सात्वे अस्थान पर आता है इंडिया तीसरे अस्थान पर छेत्रफल के अनुसार तीसरे अस्थान पर है शेत्रफल के अनुसार तो इस चीज को आपको यह देखिए कर लेना है चुकि मैंने आपको बताया कि भारत का जो टोटली छेत्रफल है वो है 32,87,263 इसकी जो है छेत्रफल है तो इस चीज को आपको याद कर लेना है अब देखिए कि तीश्रा क्वेशन क्या करें जनसंख्या के अनुसार भारत बीश्व में कौन सा है स्थान पर है जन इस चार्ट द्वारा समझ सकते हैं इस चार्ट द्वारा आप असानी से समझ सकते हैं इस चार्ट में जो स्थान जिसका सबसे अधिक छेत्रफल हैं वह सबसे अधिक जनसंख्या वाला देस है चाहिक देख सकते हैं यह जो चाइना है और यह विसे वरसी अधिक छेत्रफल के इसाब से हैं डिशाठुया जब कि भारत जो है जनसंख्या का अनुसार दूसरे अस्थान पर है भारत जबकि छेत्रफल का अनुसार साथ वे अस्थान पर है देख सकते हैं कितना अंतर है अब देखिएगा यहाँ पे अब यहाँ पे आप देखिएगा यह जो चाइना है टोटली बीशु में बीशु के जित आगे भी देख सकते हैं इधर की और जितने भी यह लिखा हुआ है यह जितने भी लिखा हुआ है यह परसेंट है यहां पर कितने परसेंट कहां पर रहते हैं और यहां पर आपको नाम भी दिखा हुआ है जिस देश का है जिस देश का यहां पर इंडिया लिखा था तो इंड की दीखिएगा 14 जोथा दीखिएगा हम ने यह तो जाना कि जनशंख्या कुन सार भारत दूसरे स्थान पर है लेकिन यहां की जनशंख्या कितनी है तो देखिएगा 1 करोड, 35 में 10 ला टू 6 करोड है यह इतना करोड है 135 करोड करोड कर सकते हैं लगभग ओन करोड सिकते हैं इसकी जो भारत की जन संहँक्या है तो भारत की जन संंहे है 135 करोड पर चोथा दिखिएगा चौतहा क्वेशन क्या है चोथा भारत की दच्छिन में कौन सा महा सागर है तो इसका राइट एंसर हो जाएगा दोस्तों महा सागर इंडियान ऑसियां अब देखिएगा इस पिक्चर द्वारा इस चीच को समझने की प्याज कि लिएगा हिंद महा सागर यह बीशु का एक ऐसा महा सागर है जिसका किसी देश के नाम पर इस महा सागर का नाम है किस देश के नाम पर हिंद महा सागर का क्या नाम पर हिंद महा सागर किस के नाम पर हिंद महा सागर है तो हिंदुस्तान के नाम पर जो पर है इसका नाम हिंद महा सागर पर है हिंदुस्तान के नाम पर अब बा अब बात करते हैं यह जो है विसु का तीसरा सबसे बारा महासागर है विसु का तीसरा सबसे बारा महासागर कौन है हिंद महासागर है प्रिथवी की सतोह का उपस्तित पानी का लगभग यह 20 परसेंट यहां पर होता है 20 परसेंट किसमें हिंद महासागर है मालनी यह 100 पानी ह सो लिटर पानी है उसका लगबग 20 लिटर पानी कहां पर है हिंद महासागर में 20 लिटर पानी हिंद महासागर है बाकी 80 लिटर पानी क्या औरने महासागर में जैसे परसांत महासागर और अंटांटी का महासागर इन सभी महासागर में ठीक है तो यह 20 वकार 3 सबसे बरा देश और यहां पर लगबग 20% 20 वकार 20% जल यहां पर पाया जाता है यह तो हमने समझा इसकी चौडाई है 10,000 किलो मीटर 10,000 किलो मीटर इसकी चौडाई है किलो मीटर और इसकी मिल में बात करें 6200 मिल इसकी मिल में इसका यह दोनों आपको जो दिख रहा है यह इसका क्या है चौडाई है यह इसका चौडाई है एक है मिल में और एक है किस में किलो मीटर में ठीक है यह किलो मीटर में है और यह मेल में ठीक है तो इन दोनों को आपको याद कर लेना अब बात करते हैं यहां पे दिखिये इसके साथ सद्रें इसकी चोणाई जाना तो इसकी चोणाई जो है चोणाई देखियेगा यहाँ पिमेलिख दे रहा है cał फरी किलो मीटर या फिर 6600 lux बेल यह इसकी चोणाती अब इसका छेतरफल देखते हैं यहां पर मैं लिग दिया छेतरफल इसका छेतरफल जो है 7 क्रोर 35,56,000 वर्ग किलोमीटर यानि किलोमीटर का है स्कुर्वाइर इसका प्रोटली छेतरफल है अगर इसकी मिल में बात करें मिल में बात करें तो ध्यान दीजेगा 200 सवरी दोस्तो 2 करोड 84 लैक इसकी जो है इसकी जो है क्या है टोटली वर्ग मिल है मिल का स्कॉयर है यह इतना च्छेतरफल है यह किलो मीटर स्कॉयर में यह मिल स्कॉयर में तो इस चीज को आपको याद कर लेना है ठीक है दोस्तों तो ये थी ये थी महासा हिंद महासागर के बारे में कुछ जानकारी इस क्वेस्चन में क्या समझा ध्यान दिजेगा भारत के दक्षिन में कौन सा महासागर है तो हिंद महासागर के बारे में हमने क्या समझा हिंद मह पहला ऐसा देश है पहला ऐसा महासागर इसका नाम किसी देश पर है तो आप जानते हैं कि भारत के नाम पर इसका नाम पर है हिंदुस्तान के नाम पर इसका नाम क्या पर है हिंद महासागर पर तो इस चीज को आपको याद कर लेना है तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते यह시면 लो next क्या है नेक्स्ट देखिएगा बंगाल की खारी भारत में कीस भागी में पॉर्णाइन तो इसका र Honors न पूर। में यहां पर देख सकते हैं दर्छीन और यह पूर। तो दर्छीन पूर में यहां सकते हैं तो दस्षिरपूर्वें बंगाल की क्या है खारी है भारत के अब दिखिएगा next question next question देखिएगा है अब सबसे पहले इस चीज के बारे में जानते हैं भंगाल की खारी के बारे में घ्रमबात करें तो हींद महाशागर के उत्री पूर्वी हिस्से से यह का है हिंद महासागर के उत्री पूर्वी हिस्से में क्या है एस्थित है हिंद महासागर के उत्री पूर्वी हिस्से में क्या है यह बंगाल की खारी जो है एस्थित है और इसमें क्या है नमक पानी का समूदर यह कौन सा पानी का समूदर नमक इसमें नमक अधिक पाए जाते हैं तो आप कर सकते हैं यह नमक पानी का समुद्र है खारी पूर्व में मल्द्वीप और पश्चिम से भारतियों महाद्वीप से गिरिये कि पूर्व में किसे गिरी हुई है मल्द्वीप मल्द्वीप मलय या मल्द्वीप और पश्चिम में भारतिय उप महाद्वीब से घीरी है इस चीज़ को आपको याद रखना चाहिए भारत की बे बंगाल जो है यानि बंगाल की खारी जो है उत्तर में मलाय मलद्वीब से घुरी हुए है और पश्ची में भारतिय महाद्वीब से घीरा हुआ है अगर मैं इसकी लंबाई की बात करूँ बंगाल की खारी की लंबाई तो इसकी लंबाई यहाँ पे लिखेगा मैं आपको लिखवा देता हूँ लंबाई इसकी अब यहाँ पे इसक अधिक्तम गहराई की बात करूं अधिक्तम गहराई लिख लिजेगा मैं टोटली नहीं लिख रहा हूं अधिक्तम गहराई जो है इसका है 2694 मीटर इसका अधिकतम गहराई है अगर मैं आसत गहराई की बात करूँ ये थी अधिकतम गहराई और आसत गहराई देखते हैं लो आसत गहराई आसत गहराई इसकी है 2600 मीटर है इसकी आसत गहराई और अधिकताँ गा रहा ही 2694 मीटर और अवसत गा रहा ही 2600 इसकी अवसत गा रहा ही है अब दिखेगे इसका छेत्र पहल अब इसका छेत्र फाल जो है इसका जो छेत्र फाल है वह है सब्सक्राइब और यानि बंगाल की खारी तो इस चीज को आपको याद कर लेना है दिखेगा मैं इसको छोटा कर दे रहा हूं ताकि एक बार आप देख सके एक बार मैं और आपको समझा देता हूं बंगाल की खारी की जो लंबाई है वह है 2,090 km और इसकी अधिक्तम जो गाराई है वह है 2,694 मीटर और इसकी औसद गाराई है 2,600 मीटर और इसका जो छेत्र फाल है वह है 2,172,000 km2 इसकी छेत्र फाल है तो इस चीज को आपको याद रख लेना है अब चलते हैं आगे छटवा गया है दिखेगा भारत की सीमाय कितने देशों से टकराती है भारत की जो सीमाय है वह कितने देशों से टकराती है तो साथ देशों से टकराती है k утकल से tot जानते हैं लोग भारत की जो शिमाए थे वह साथ से टकらती है लाइ तो इस चीज को आपको याद कर लिना अब चलते हैं सात्वा और भारत की परोशी भारत के जो परोशी देस प्रցप कौन कौन से है तो इसका राइट एंसर यहां पर में दिखिएगा क्या करें दूस्तों भारत की पर उसी देश कौन कौन से है तो नेपाल है चीन है भूटान है मैमार है मेमार को आम लोग बार्मा भी कहते हैं लो सिरलंका है, मालदू है, अफगनिस्तान, पाकिस्तान और बंगला देश ये टोटली जो है, ये टोटली जो है, क्या है, ये टोटल क्या है भारत के क्या है, परोसी देश है, इस चीज़ को आपको याद रखना है भारत के परोसिदे से ये सब, तो इन सबी चीजों को आपको याद रखना है, अब चलते हैं लोग आगे, नेक्स्ट दिखिएगा, आठवा, भारत में मुख्य धर्म कितने हैं और वह कौन-कौन से, आठवा क्या है, भारत में मुख्य धर्म कितने हैं और वह कौन-कौन से, यहां पे दो सवाल दिखाएगे, पहला कितने धर्म हैं और दूसरा कौन-कौन है, तो कितने हैं और वह कौन-कौन से हैं, तो चलिए जानते हैं, भारत में मुख्यता चार धर्म है, वैसे तो पांच धर्म है, जिसमें एक है बुद्ध, बौध धर्म, बौध धर्म, लेकिन इसकी जो टोटली भारत में जो इसकी जो अबादी अबादी है 0.70 परतिसत है मैं आपको बताऊंगा कि कितने परतिसत कौन से धर्म अड़ाता है तो टोटली 5 भी लिख सकते हैं या फिर 4 भी लिख सकते हैं लेकिन 4 होता है मुख्य धर्म एक 5 वा हो जाता है बहुत धर्म ठी लिखिएगा पहला है हिंदू दूसरा है मुस्लिम तीसरा है सीख चोथा है इसाई हिंदू मुस्लिम सीख इसाई यह चाहर है ठीक है यह भी आप लिख सकते हैं बौध यह भी आप लिख सकते हैं अगर लिखना चाहे तो बौध धर यह भी लिख सकते हैं अगर मैं बात करूं इन दोनों की जनसंख्या की भारत में कितनी जनसंख्या इनकी रहती है तो यहाँ पे मैं आपको लिखा देता हूँ लिखियेगा यहाँ पे लिखियेगा जो हिंदू भारत जनसंख्या के भारत की जुजितनी भी जनसंख्या उट्स की 79.8% हिंदू रहते हैं लो हिंदु रहाते हैं लो भारत की टोटिल जन संक्या का 79% 79.8% हिंदु रहाते हैं लो और बाकी 14.2-3% इसलाम रहाते हैं लो और 79.8% हिंदु रहाते हैं लो और 14.2-3% इसलाम रहाते हैं लो इसके बाद बाद करते हैं इसाई तो इसाई जो होते हैं 2.3% इसाई रहते हैं भारत की कुल जन संख्या का 2.3% इसाई है और भारत की कुल जन संख्या का 1.72% सीख रहते हैं और जैसे कि मैंने आपको आज़े बताया था बहुत हैं के बारे में 0.70% बहुत 0.70% बहुत तो इन सबी चीजों को आपको लिख लेना है अब मैं एक बार आपको बता देता हूं द्यान देगा यहां पे भारत की टोटली जन संख्या के बहुत तो इन सबी चीजों को आपको याद रखना है अब बढ़ते हैं लोग हम लोग आगे देखिये अगा नुववा नुववा क्या कर रहा है भारत अजाद कबुवा कद जानते हैं कि भारत जो है अजाद कर गुद्ट यॉवा चुकर हम जानते हैं कि भारत जो है मतलब अंग्रेजों के अधिन था ठीक है नाइंटीन फो था ठीक है अंग्रेजों के अधिन था तो वही कहा रहा है कि भारत जो है अंग्रेजों के चुंगल से कब आजाद हुआ या आप कहा सकते हैं कि भारत आजाद कब हुआ तो इसका राई टेंसर हो जागा 15 अगस्ट 1947 15 अगस्ट 1947 इसका जो होगा राई टेंसर होगा भारत जो ह जो है आजाद हुआ था जो अंग्रेजों की चुंगुल से छूटा था 15 अगस्ट 1947 तो इस सब चीजों को आपको याद कर लेना है तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब देखिएगा दोस्तों अब क्या है अब कर रहा है दस्वा दस्वा कर रहा है भारत का सबसे बड़ा स जहानने के जफे अब आगे चुसितारी भारत परकाने की प्र मूंबाई जो है भारत का सबसे बड़ा हैए नगरा ch caseल आपके कि आ है तो attributes करें मुंबाई की तो मोंबाई जो है भारत का सबसे बड़ा नगर है छे? करनाटा की रजदानी यह दची ही भारत म कान भारत में इसकी जो टोटल पहलाए एक करोर दस लाग लोग रहते हैं इस पूरे डिश्टी का फैलाव कितना है पूरे डिश्टी का मैं पूछू हूं तो पूरे डिश्टी का फैलाव है हम है तो हमने जाना बेंगलयोर जो है भारत का ITव होसी को फैलाव के वह वें टव स्क्सक्राउब यह भारत जो हो सब्सक्राव है यह फेलाव यार फ्राइख भारत मेery अहीं है यह है 10 सलाग से वह ज़्यादा लोग रहाते हैं इसके पूरे डिश्टी का फैलाव है 2196 km2 बैंगलोर को भारत का IT होबी माना जाता है ठीक तो इन सभी चीजों को हमने सीखा अब बढ़ते हैं लोग आगे गेरा हवा कोस्चन या रहा हवा कोस्चन क्या करें ये दिखिएगा भारत में रहने वाले बैक्ति को क्या कहते हैं मतलब जो भारत में जो बैक्ति रहते हैं उन सब को हम क्या कहते हैं तो इसका राई टेंसर हो जाएगा यहां पर दिखिएगा भारत में रहने वाले बैक्ति को क्या कहते हैं तो इसका राई टेंसर हो जाएगा भारतिया इंडिय भारतिया यद फिर इंडियन की क्या है तो असा होता है जिस राष्ट में मूल अधिकार किस सम्विन धान से प्रेड़ी ते ज्यां दिएगा question number 12 दिखेगा हमारे सम्विन धान में मूल अधिकार सम्विन धान में एक अधिकार है मूल अधिकार यह कराई किस अधिकार से किस सम्विन धान से प्रेड़ी ते हमारा जो सम्मिधान में एक अधिकार है मूल अधिकार यह किस सम्मिधान से प्रेडित है तो चलिए यह जानते हो तो इसका राइट अंसर हो जाएगा अमेरिका से प्रेडित है हमारे सम्मिधान में जो मूल अधिकार है वह अमेरिका के सम्मिधान से प्रेडित है इस चीज को मूल अधिकार को सभी नागरिकों के बेबुनियादी मानो अधिकार के रूप में परिभासित किया गया यह एक ऐसा अधिकार है जिसको सभीक सभीक पर चलाया जा सकता है सभीका सभीक पर लागू होता है सभीधान के भाग में यह में परिभासित यह अधिकार नसल जन्म एस जो मू लदिकार है, यह सभी ब्यक्ती, सभी लिंग, और सभी भेद भाव के मोड़यों पर यह जाती अस्थान, यह सबी के मोड़यों पर यह क्या होता है? लागो होता है कौं मू लदिकार, जो कि अमेरिका के समेधान से ब्तेरित है, तो इस चीज़ को आपको याद रख लेना है अब चलते हैं आगे कौन सा राजे भारत पकिस्तान के सीमा के पास है तो चलिए जानते हम लोग देखियेगा भारत पकिस्तान के सीमा के पास जम्मु कस्मीर है जम्मुकस्मीर है राज 왔ान दिया गुजरत भी और पंजाब यह चार जो है भारत-पकिस्तान के सीना पर है अब चलिए आगे बरते हैं नेक्स्ट ऑरफ में प्रत्रम आम चुनाओ कब हुआ था भारत में प्रत्रम आम слова किसmän किस वर्स हुआ यानि कब हुआ था तो इसका राइट टेन सरो जाएगा 1951 1951 से लेकर 19 1951 से लेकर 1952 यहां पर 1952 लगा ठीक है 1952 ठीक है यह जो है 1952 में समाप्त चुगा था यानि इसकी बीच में 1951 से और 1952 के बीच में यह जो है हुआ था या चुनाओ अब देखते हैं लो इसमें जो है कांग्रेश बीचाई होती की से 364 सीटों से 364 सीटों से उस वक्त उन्होंने कांग्रेश जो है 45% से बीचाई होई थी कहां मौझूद है तो चलिए आगे बढ़ते हैं कहां मौझूद है भारत का सबसे बड़ा थार मर्वेस्था तो राजयस्थान कहां पर राजयस्थान ठीक है भारत का सबसे बड़ा थार मर्वेस्थार राजयस्थान में मौजूद है अब समझते हैं लोग थार मर्वेस्थार के बारे में कुछ जनकारी तोटल जो थार्म और वेस्थाल है वह 4.46 करोर हेक्टेर में फैला है कितना करोर हेक्टेर 4.46 करोर हेक्टेर में फैला है ठीक है यह तोटली इसका जो जितना फैला हुए यह 4.46 करोर हेक्टेर अब बात करते हैं भारत में जो है भारत में इतना का 2.78 करोर हेक्टेर भारत में अब आप पूछेंगे कि इतना है तो बाकी का कहा है तो बाकी का 2.78 परसेंट तो भारत में बाकी का जो है वह पाकिस्तान में वह कहाँ पर है वह पाकिस्तान में बाकी का जो थार्म और वेस्थाल है वह पाकिस्तान में तो यह जो थार्म और वेस्थाल की जो फैलाव है 4.46 करोर हेक्टेर है और जो यह जो भारत में कितना है 2.78 करोर हेक्टेर है तो इमीद करता हूं आप इन सबी चीज़ों को बारे में काफी अच्छी तरह से समझ गयोंगे तो चलिए झाल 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 यह जो झाल झाल पो भी तो चाल झाल झाल है